और मैं दिखाने वाली हूँ आपको एक छोटा साथ ना मिली गार्डन तो जरूरी से आप जुन चाहिए और जितना हो सकते वीडियो को शेर कीजिए तो शुरुवात करती हूँ मैं यहां से जहां से मैंने पोटोला का के पूल हुगाए है आज पोटोला का के पूल बहुत कम खेले हैं क्योंकि आज हमारे यहां सुबह से ही बारिश हो रही है बहुत ज्यादा यहां है मेरे कुछ औरेंज पोटोला का पर्सलिन जैट प्लांट परपल हार्ट यह फोर भी आ मिली और यहां कुछ बोटोल्स के डियाइवाई तो आपको यह सुन्दर सुन्दर से कूल कैसे लगे जल्दी से कॉमेंट बोक्स में बताते रहे हैं यहां मैंने लगा है कुछ पेटिंग्स जैसे चमपा सदावाहार, बोगन विलिया, बोड़हल, रोज, यह सभी मैंने पेटिंग्स लगाई हैं करीड दो दिन पहने यहां है मेरा सफेद बोगन विलिया, यह मैंने कुछ ऐसे ही बोटल का डेया है, वाई गुनाया है, यह ऐसे जूमर, इस पर बहुत सुन्दर सुन्दर से कूल खिलते है, यहां है पिंक बोगन विलिया, अगर आपको भी अपने गार्डन के सुन्दरता को बढ़ाना है, त यहां है पिंक बोगन विलिया, यहां है मेरे स्वीट लाइन, चोटी मॉस्मी जिसे बोलते हैं, खटी मीटी मॉस्मी होती है, यहां है मेरे कुछ रोजज फ्लावर्स, जो अब बास की वज़े से मुर्जय मुर्जय से हो गए है, यह देखे हैं, यह यल्लो रोज, अब अम्रूद का पोधा, चोट आप इस पर अम्रूद लगना भी शुरू हो गए है, अभी गर्मियों के लगे थी, आप इस पर दूसरे सिजन के अम्रूद लगना शुरू हो गया है, यह है मेरे अनार का पोधा, आ देख सकते हैं, मेरे अनार के पोधी बंड, हैर सारी भूल गया है याद आते ही व्यरूज बताई रहे है यह प्रमीर लगे हैं यह मेरे चैकू का पथा इस पर भर बहुत सारे ओचैकू डू रहे है यह देखे अब आजाते हैं लेमन प्लांट यह दEK MIT बहुत सारे मिम्बू इस पोधे पर लगे हुए हैं गुच्छों में यह देखिए अब आजाते हैं सबजी के जैसे बेंगन यहाँ पर कुछ बेंगन लगे हुए है इसके बाद आते हैं सबजी जैसे तोरी उगाई हमेले यह देखिए आप भी अगर सबजी आउगा रहे है तो इस तरह से मोटन्स कट करके आप उनों सबजी के रूपलों के छिलके डाल सकते हैं जैसे आपके पोधों की रूप बहुत अच्छी होगी यहां मैंने कुछ बैंगन उगाई है इन पर भी पूल आना शिरू हो गए है यहां मैंने अचारे में चुगाई है छोटे-छोटे है इसकी पूट हो रही है तो आप सुरक मेरा इच्छोट आसा मेली गार्टन कैसा लगा पॉमेंट बक्च में जरूर बताईए तो आप सु